तो इस वीडियो हम बात करेंगे barnbridge के bond coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन फाइव यूएसडी के अराउंड ट्रेड कर रहा है। कल इस कॉइन में एक अच्छा ब्रेकआउट देखने को मिला था। यहाँ पर इस कॉइन ने फोर यूएसडी से एट यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया, हंड्रेड परसेंट ज़्यादा का मूव लिया और उसके बाद इसकी प्राइस में ड्रॉप देखने को मिल रहा है, जहाँ पर वापस से इस कॉइन के अंदर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं, प्रीवियसली एंट्री मिस की, प्रॉफिट मिस किया, उनके लिए बात करें कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में आपके लिए टारगेट्स क्या रहेंगे। As a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से आप किन एरियाज पर नजरें बनाए रख सकते हैं, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। करंटली 5.09 पर अभी कॉइन ट्रेड कर रहा है, 5.05 वाला लो बनाया। नाइट के टाइम में फ्लक्चुएशन देखने को मिली, जहाँ पर 5.9 यूएसडी तक प्राइस गई थी। कल इस कॉइन ने बड़ा ब्रेकआउट लिया था, 8.2 यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया, उसके बाद से ड्रॉप देखने को मिला और वापस से इस कॉइन की प्राइस 5 यूएसडी के अराउंड में देखने को मिल रही है। प्रीवियसली इस कॉइन में जब इस कॉइन की लिस्टिंग बिनांस फ्यूचर्स पे हुई थी, यहाँ पर इस कॉइन में बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिला था। अक्टूबर मंथ में 1.6 यूएसडी से 6.7 यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया था, वहाँ से फिर करेक्शन देखने को मिला और 3.6, 3.7 से लेके 4 यूएसडी के अराउंड में पिछले दो महीने से, अक्टूबर से लेके अभी तक इसकी प्राइस में अच्छी स्टेबिलिटी देखने को मिल रही थी। यहाँ पर हमने इन लेवल्स पर आपको प्रॉफिट जनरेट करा, यहाँ इस कॉइन को प्रॉपर लेवल पर फाइव यूएसडी, फाइव पॉइंट फाइव पर आपको एग्जिट करवाया, प्रॉफिट जनरेट करवाया। बीच में यहाँ पर आपको फोर यूएसडी से नीचे बाई करके ये फ्लक्चुएशन जो है, जहाँ पर बार बार इस कॉइन ने फोर यूएसडी से ऊपर 4.8, 4.7, 4.9 को ट्राई किया है, यहाँ पर हमने क्विक प्रॉफिट्स जनरेट किए। उसके बाद में जब ये स्टेबिलिटी थी इन लेवल्स में हमने बाई करके इस कॉइन को होल्ड भी किया, जहाँ पर मैंने फोर यूएसडी से नीचे 3.6, 3.4 और इस लेवल पर आपको एंट्री शेयर की। वहाँ से क्विक टारगेट्स 4.8, 4.5, 4.8, शॉर्ट टर्म में 4.5 से लेके फोर पॉइंट, फाइव पॉइंट टू से लेके 5.5 वाले टारगेट्स बताए थे, जिनको इस कॉइन ने अभी हिट किया, प्रॉफिट जनरेट किया। स्पोर्ट के अंदर आपको थोड़ा वेट करना पड़ता है। इंपॉर्टेंट है कि आप एक अच्छे लेवल पर बाई करें, एक अच्छा स्टेबिलिटी लेवल जहां से कॉइन के मैक्सिमम मूवमेंट के चांसेस हो, ब्रेकआउट के चांसेस हो, भले वो 10 दिन में हो रहा हो, 15 दिन में हो रहा हो, मार्केट के साथ मूव नहीं कर रहा, इसका मतलब ये नहीं कि आप उसमें से एग्जिट हो जाएं। उसमें एक अच्छा वॉल्यूम आएगा। हालांकि ऑलरेडी इस कॉइन ने अच्छा ब्रेकआउट लिया था, उसके बाद भी इस कॉइन ने यहाँ स्टेबिलिटी मेंटेन की, तो थोड़ा वेट करना पड़ता है। एक बार ब्रेकआउट हो गया है, उसके बाद अगर डंप हुआ है, स्टेबिलिटी लेवल है, तो उस लेवल पर आपको एटलीस्ट वन मंथ वेट करना पड़ता है। कभी-कभी किसी कॉइन में बैक टू बैक मूवमेंट्स होते हैं, बैक टू बैक ब्रेकआउट्स होते हैं। ये आपको जब डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो रखेंगे तो आपको किसी एक सिंगल कॉइन पर आप डिपेंड नहीं रहेंगे। तो अभी हमने आपको अपडेटेड लेवल जो शेयर किए थे कल, वहाँ पर इस कॉइन ने मूव करके आपने प्रॉफिट जनरेट किया, कुछ एग्जिट नहीं हुए, वापस इस कॉइन में मूव नहीं हुआ, तो कुछ लोग एग्जिट नहीं हुए क्योंकि ऑलरेडी हमने आपको जो एंट्री पॉइंट वाला वीडियो था उसमें सारे टारगेट्स बताए थे, अपडेटेड लेवल्स भी बताए थे। अभी इस कॉइन में ड्रॉप देखने को मिल रहा है। डेली के अंदर अगर हम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस एरिया की बात करें तो 5.4 यूएसडी से ऊपर इस कॉइन की डेली क्लोजिंग हुई है। 5.2 यूएसडी वाला इस कॉइन को सपोर्ट एरिया है, ऊपर की तरफ 6.1 रेजिस्टेंस एरिया जहां से रिजेक्शन फेस करने को मिला है। वीकली के अंदर अगर हम बात करें तो 6.8 यूएसडी, 7 यूएसडी वाला लेवल जो है वो इस कॉइन को रेजिस्टेंस एरिया था। अब उस लेवल से नीचे ही इस कॉइन की ऑलमोस्ट 6.8 यूएसडी पर वीकली क्लोजिंग हुई है, यानी कि वो अभी भी रेजिस्टेंस एरिया है। सपोर्ट एरिया की अगर बात करें तो 5.2 वीकली के अंदर भी और डेली के अंदर भी सपोर्ट एरिया है, लेकिन 5.2 से भी नीचे जाने के चांसेस रहेंगे, इसकी प्राइस नीचे चली जाएगी। लेकिन वीकली में जब वीकली क्लोजिंग होगी तो वापस ये कॉइन मूव करके 5.1, 5.2 के अराउंड क्लोज करेगा, तो ये सपोर्ट बना रहेगा। डेली के अंदर लूज कर देगा, प्राइस नीचे चली जाएगी और हो सकता है डेली में भी प्राइस नीचे गई, वापस ऊपर मूव कर गए। तो अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट है कि हम बाई कहाँ पर करें, एंट्री कहाँ पर लें। जिन्होंने पहले प्रॉफिट जनरेट कर लिया या फिर नहीं किया, अभी भी होल्ड है भाई, आपने थ्री पॉइंट सिक्स, थ्री पॉइंट एट हमने आपको फोर यूएसडी से नीचे नीचे के लेवल बताए थे, वहाँ पर बाई किया हुआ है। अगर होल्ड है तो भी आपके पोर्टफोलियो में भी थर्टी परसेंट का प्रॉफिट है। बाउंस बैक वापस करेगा, मूव वापस करेगा और यहाँ से अब ये एट यूएसडी वाले लेवल को ब्रेक करके फिर नए लेवल्स को ट्राई करेगा, क्योंकि पोटेंशियल कॉइन है वो शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा प्रॉफिट देगा आपको ये कॉइन। तो यहाँ से बात करते हैं एंट्री की, कि जिन्होंने प्रीवियसली एंट्री नहीं ली थी। पहले तो मैंने आपको कल भी बता दिया था कि भाई बढ़ते हुआ कॉइन के अंदर आपको या ये अभी डाउन हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप डाउन के अंदर ये थोड़ा सा डाउन हुआ सिक्स यूएसडी पर आया आपने बाई कर लिया, फाइव पॉइंट एट पर आया बाई कर लिया, ये गलती नहीं करनी है। इसीलिए मैं कोई भी जो बढ़ता हुआ कॉइन है अगर मैंने पहले शेयर किया है उससे रिलेटेड अपडेटेड लेवल शेयर करता हूँ ताकि आप ये गलती ना करें। भाई एक बार ब्रेकआउट हो गया है, डंप हो रहा है तो थोड़ा वेट करिए। इस टाइप की रेड कैंडल्स बन रही है, बाय नहीं करना। डेली के अंदर इस टाइप की रेड कैंडल बन रही है, अभी इसमें स्टेबिलिटी ही नहीं है, ग्रीन कैंडल एक आध ग्रीन कैंडल भी क्लोज नहीं हुई डेली के अंदर, तब तक आप कैसे बाय कर सकते हैं। तो थोड़ा सा वेट करिए। और कहाँ तक का वेट करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। फाइव यूएसडी से नीचे प्राइस जाएगी। अभी देखिए, अभी इस कॉइन में फ्लक्चुएशन हुई थी, कल इस कॉइन ने ड्रॉप लिया था यहीं तक का, फाइव यूएसडी तक आई थी प्राइस, वापस मूव कर गया फाइव पॉइंट नाइन, मतलब ये जो लेवल है इसको थोड़ा सपोर्ट मिल रहा है। तो इस लेवल के अराउंड में आप बाई कर सकते हैं। अराउंड का मतलब है कि इस लेवल पर बाई नहीं करना, इससे भी थोड़ा नीचे हम वेट करेंगे और प्राइस आ जाएगी। बीटीसी थोड़ा फ्लक्चुएट होगा, थोड़ा ड्रॉप देखने को मिलेगा, वहाँ प्राइस आ जाएगी।
तो 4.8 यूएसडी वाले लेवल पर आपको फर्स्ट एंट्री लेनी है, जो रहेगी आपकी 70% पार्ट से, जो अमाउंट इस कॉइन में लगाना चाहते हैं उसके 70% पार्ट से। सेकंड एंट्री 4.4 की रहेगी, जहां पर आपको 30% पार्ट से एंट्री लेनी है। देखिए यह जो मैं आपको एंट्री बता रहा हूँ ये बहुत ज़्यादा सेफ एंट्री नहीं है और कंफर्मेशन भी अभी नहीं हुआ। ये नॉर्मल बेसिस पर अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि इस लेवल तक आने के चांसेस रहेंगे। फोर फोर पॉइंट एट तक तो आएगा ही, उससे नीचे कहाँ आता है 4.2, 4.4, 4 पॉइंट, मतलब इस 4.8 पर जब आप बाई करेंगे तो आपके पोर्टफोलियो में एक स्टेबिलिटी रहेगी, आपके पोर्टफोलियो में लॉस नहीं रहेगा। 4.5 तक प्राइस आ सकती है, 4.4 पर आएगी, हम सेकंड लेवल पर बाई कर लेंगे, तो ये लेवल हमारा ग्रेब लेवल रहेगा। बाकी जैसे ही एक कंफर्म हो जाएगा, हालांकि अभी भी कंफर्मेशन है कि प्राइस जो है वो इस लेवल तक 4.5 मतलब 4.8 से लेके 4.5 की रेंज पर जा सकती है, तो इसलिए हम 4.8 और 4.4 दो लेवल्स पर बाई करेंगे 70-30 के रेशो में। क्विक टारगेट्स की बात करें, वापस मूव करेगा जिसमें ये कॉइन इजीली 6 यूएसडी को क्रॉस करेगा, तो आपके लिए 6.2 यूएसडी फर्स्ट टारगेट रहेगा, 7 यूएसडी वाला सेकंड टारगेट, जहां पर आपको 60-40 के रेशो में जो टोकन आप बाय करेंगे उनके 60-40 के रेशो में सेल करना है। शॉर्ट टर्म में जो थोड़ा वेट कर सकते हैं 15 टू 20 डेज 1 मंथ तक का, वो 8 यूएसडी तक का टारगेट रख सकते हैं या उससे ऊपर का भी टारगेट रख सकते हैं। बाकी जैसे ही मूवमेंट होगा और अच्छे मूवमेंट के चांसेस रहेंगे, हमारे तरफ से अपडेटेड लेवल शेयर किए जाएंगे जिसमें और भी 8 यूएसडी से ऊपर भी जाने के चांसेस रहेंगे, तो हम आपको वीडियो में शेयर करेंगे। इसके अलावा जिन्होंने जल्दीबाजी में ऊपर बाई कर लिया है 5.8, 6.2, 6.4 जल्दीबाजी में बाई किया है, ऊपर वाले लेवल पर स्टक हो गए हैं, रिकवरी एरिया पर जो बाइंग प्राइस है वहाँ पर सेल लिमिट लगा के रखें ताकि आपका अमाउंट रिकवर हो जाए। पहले रिकवरी पर फोकस करना है, प्रॉफिट पर फोकस नहीं करना। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर किए जाएंगे, अपडेटेड लेवल्स और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हो, इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहा, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.